नर्मदपुरम जिलेकी सिबनी मालबा बिधानसवा के ग्राम पंचाय धिरन खेड़ा के आदिवासी टोला महुआ खेड़ा जिसमें करीब 20 मकान है महुआ खेड़ा टोला 50 सल पेले बिस्तापित हुआ था पर आज तक इस टोले में पहुँच मार्ग नहीं है जिसके कारण आदिवासी समुदाय के लोगों को अपने घरों तक जाने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है आदिवासी टोले के लोग किसान के नीजी खेश से उकर निकलने को मजबूर है आदिवासी बर्तमान में एक किसान के खेत में से उकर निकलते हैं ये किसान भी समय समय पर उस खेत में फसलों को पानी देता है तो मार्ग में पानी या अन्य व्यबधान होने के कारेण उन्हें दल दल भरे रास्ते से निकल कर जाना होता है इस्ताई आवगवन हेतु कोई भी मार्ग इस टोले के लिए नहीं है सास्किय गोहा तो है परन्तु वह भी अतिक्रमन की चपेड में है आदिवासियों के दोरा कई बार मांग की गई है कि गोहे को अतिक्रमन मुक्त करा दिया जाए जिससे उन्हें आवगवन में समस्यों का सामना ना करना पड़े इस बारे में जब जनपत पंचाल सीएओ दुर्गेश कुमार भुमरकर से चर्चा की गई तो उन्होंने बताए कि मेरे कारेले में इस तरह की कोई शिकायत नहीं मिली है जल्द ही उक्त टोले में जाने वाले सास्किय गोहे को अतिक्रमन मुक्त कराया जाएगा जिससे की वहां के निवासियों को आवगवन में परिशानियों का सामना ना करना पड़े पकातारही या किसी में तूट रहा है तो उसको कहीं खरकाली जंगा दें उस भी करें तो उन लोगों को परिशानी ना हूँ अब अरनिखडा ग्राम पंचाथ पर रहने वाले हैं और आदिवासी टोला है हमारे अरनिखड़े शे मतलब दो सुक्रमन में आगे और हम लोगों क्या है पर्विशानी हैं हां पर क्या र tapa को विवेस्द्र को नी और सामने वाले खेट से निकल रहा है और यहां से कम आप 50-55 सारे हां ठेने वाले इस गौवर पी पानी के और रोट पूर विवेस्द्र नहीं है हमारे पास अभी तक हम दूसरे के विवस्ता करके दें हर मतलब दास से 10-12 साल हो गया हमेसा अब दें हमारे कोई सुनवाइब नहीं हो रही है और वह से हर वेक्ती परिशान हो रहा है च्छे नंबर बाड में रोड नहीं है हम बहुत परिशान हैं 55 साल से हमको रोड चाहिए और हम दूसरे खेट में निकल रहे हैं वह बहुत गाली घुपता करता है और पानी भढ़ देता खेट में तो और गर्मी में परिशान होते हैं बस कीचा मचड़ बहुत मच्रा है और जी है ऐसे कि तो परिशान ही हो रहे हैं दूसरे के खेट में से निकलते हैं इंकरता欸 कमी मतलब कोई राश्टा देखाओ पिराश्टा है कहां से निकलैंगी दी